नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे, आनंद में होंगे। 18 जून से शुक्र वृषभ राशि में जाएंगे। बुध पहले से ही वृषभ राशि में है, बुध मार्गी अवस्था में है, तो बुध और शुक्र का मिलन होगा, यानी कि श्री लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण होगा। बुध और शुक्र की आपसी मित्रता है। वृषभ राशि में शुक्र की, वृषभ राशि शुक्र की अपनी स्वयं राशि है, तो इसमें आ, क्या होता है, जब भी आ, जाते हैं शुक्र अपनी राशि में तो कुछ राशि के लिए मालव्य योग का निर्माण भी करते हैं। और श्री लक्ष्मी नारायण योग जब बनता है, जब बुध और शुक्र आपस में मिलते हैं, कुछ लोग इसको महालक्ष्मी योग भी कहते हैं। बुध वाणी है, संवाद है, बुद्धि है, और शुक्र जो है वो सुख है, समृद्धि है। तो यह योग बेहद ही शानदार होता है और आपके जीवन में धन आगमन के कई नए नए रास्ते खोल देता है और कई मुसीबतों का अंत कर देता है। शुक्र और बुध दोनों ही शुभ ग्रह हैं। 18 जून से महीने के अंत तक या कहें 2 जुलाई तक बेहद ही शुभ और शानदार वक्त होगा, यानी जुलाई की शुरुआत भी बहुत शानदार होगी और यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। देखिए, शुक्र को समझिए। शुक्र इस दुनिया में जो भी चमक है, धमक है, ये जो आप अपने मोबाइल में वीडियो देख रहे हैं, ये जो आपके घर में लाइट जल रही है, ये जो चकाचौंध है, ये शुक्र है, पैसा शुक्र है। और बुध क्या है? वाणी है, व्यापार है। तो दोनों का मिलन जो है वो पैसे के नए रास्ते खोलता है। बुध क्या है? भगवान विष्णु है। भगवान विष्णु को को, को क्या बोलते हैं? बुध। और क्या बोलते हैं? शुक्र को बोलते हैं महालक्ष्मी, यानी लक्ष्मी जी। तो लक्ष्मी जी कहाँ होती हैं? यहाँ पे भगवान विष्णु होते हैं। लक्ष्मी जी पत्नी है, विष्णु जी पति हैं। और एक हिंदू धर्म में एक जो पत, एक जो पत्नी होती है वो पति के बगैर कहीं नहीं जाती। कहते हैं ना कि पति के साथ ही उसका जीवन है शादी के बाद। तो लक्ष्मी जी की हम लोग पूजा करते रहते हैं और विष्णु जी को बुलाते नहीं हैं, इसलिए हमारे घर में धन की कमी होती है। आप जब लक्ष्मी जी और विष्णु जी दोनों को बुलाएंगे तो धन टिकेगा, और अगर आप खाली लक्ष्मी जी को बुलाएंगे तो धन आएंगी माँ लक्ष्मी, कुछ दिन रुकेंगी फिर चली जाएंगी, लेकिन विष्णु जी के साथ जब वो आती हैं तो बस जाती हैं। तो ये महालक्ष्मी योग, ये श्री लक्ष्मी नारायण योग आपकी राशि पर क्या शुभ प्रभाव देगा, आपको कितना मालामाल बनाएगा, मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही शुभ समय है, यानी कि जून तो बढ़िया हुआ ही हुआ, जुलाई की शुरुआत भी बहुत बढ़िया हो गई। तो अब हम बात करेंगे आपकी राशि की। उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। आइए शुभारंभ करते हैं वीडियो का। अब हम बात करेंगे वृषभ राशि की।
आपके लिए शुभ फलों की वर्षा होने वाली है। लग्न में ही श्री लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण होगा। श्री लक्ष्मी नारायण योग का बनना बेहद ही शानदार है और आपकी तो राशि के स्वामी भी शुक्र होते हैं। मालव्य योग का निर्माण भी हो रहा है। आपके चेहरे की बड़ी मुस्कुराहट होगी। आप जो चाहते हैं वो हो जाएगा। मानसिक प्रयासों से आप दुनिया को जीत लेंगे। आप लचीले होंगे, यानी जैसा वक्त होगा वैसे हो जाएंगे, जैसे ढलना होगा वैसे ढल जाएंगे। आप लोगों से मिलना जुलना पसंद करेंगे, लोगों से मिलजुल कर अच्छी भाषा का प्रयोग करके चतुराई से अपना काम निकलवा लेंगे और आप सामने वाले को देखकर उसके दिल के में चलने वाली बातों को जान जाएंगे। आपका मूड हमेशा बढ़िया रहेगा, आप मुस्कुराते रहेंगे, तरोताजा रहेंगे, खुद को तरोताजा रखेंगे, अपने काम को तरोताजा रखेंगे। आप अपना ध्यान जो है इधर उधर भटकाएंगे नहीं, अपना ध्यान लक्ष्य पर रखेंगे, ध्यान पक्का होगा आपका। मौके आपको सफलता के मिलने वाले हैं, मौकों से आप चूकेंगे नहीं, संपन्न होंगे, चतुर चालाक होंगे, हर प्रकार की स्थिति को काबू करने में आप कामयाब होंगे। वक्त कैसा भी क्यों ना हो, आप कामयाबी से काम करेंगे। आप बढ़िया नेता होंगे, भीड़ को इकट्ठा करने की ताकत और क्षमता आपके पास होगी। एक अच्छे और सफल नेता होंगे। आपके अंदर कला होगी लोगों को अपनी बात सुनाने की। अच्छे प्रबंधनकार होंगे, अच्छा मैनेजमेंट होगा, नौकरी में सही दांव पेच आपको आते होंगे, आप मन मौजी होंगे, आमदनी के नए रास्ते खुलते चले जाएंगे, भगवान आपकी सहायता करेंगे। आपकी पत्नी की भी नौकरी लग सकती है, उनको भी तरक्की हो सकती है, उनकी जॉब में कुछ बढ़िया हो सकता है। परिवार में आपकी पत्नी सबको एकजुट भी रखेंगी और अच्छा नौकरी या व्यवसाय भी करेंगी। गीत कला संगीत का शौक हो सकता है आपको, चापलूस और शरारती होंगे। जैसा वक्त होगा, जैसा व्यक्ति होगा, जहां पर जुबान से काम लेना है जुबान से काम लेंगे, जहां चापलूसी से काम लेना है चापलूसी से काम लेंगे। दुनिया की हर खूबसूरत चीज को आप खरीदने की ताकत और क्षमता रखते होंगे। बातचीत करके ही आप लोगों का दिल जीत लेंगे, लोग आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। आप इतनी सफलता पाएंगे कि आपका नाम देश दुनिया में इज्जत से लिया जाएगा। हंसी खुशी से आप काम करते चले जाएंगे। विपरीत लिंग के लोग आपके आपसे मिलना पसंद करेंगे, उनके बीच में आप लोकप्रिय हो जाएंगे। शीघ्र विवाह के योग बनेंगे, बढ़िया कपड़ों के व्यापारी होंगे, बढ़िया शानदार पहनेंगे, खाएंगे पिएंगे, ऐश करेंगे, फैशन की दुनिया में कमाल करेंगे और आप अच्छे कवि या शायर भी हो सकते हैं। अच्छे का मतलब है टाइम पास शायर या कवि, या फिर बहुत किसी बुक वगैरह को भी लिख सकते हैं या किसी फिल्म के लिए गाने वगैरह भी लिख सकते हैं। मॉडलिंग में आप अपना नाम कमा सकते हैं। मेहमानों का आदर सम्मान करिएगा, उनका सादर सत्कार करिएगा, जिस पर दिल आ जाएगा उस पर जान भी कुर्बान कर देंगे। सफलता और पैसा दोनों आपके पास होगा। आपका व्यवहार बहुत अच्छा होगा, आप अपनी बुरी आदतों से मुक्ति पाएंगे, आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर पाएंगे, पुरानी गलतियों को खत्म कर नई शुरुआत करेंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा, जीवन साथी की कमियों को भूलकर आप नज़दीकियों को बढ़ाएंगे, प्यार को बढ़ाएंगे, तनावों से मुक्ति पाएंगे, पुरानी समस्याएं खत्म होंगी, खर्चे बढ़ेंगे तो व्यापार भी बढ़ेगा। इन्वेस्टमेंट करेंगे, 2 से 4 करेंगे पैसे को। समय जो है बहुत ही अच्छा रहने वाला है। समाज में, घर में, कार्य क्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, मेहनत रंग लाएगी, पैसा व शांति और सम्मान प्राप्त होगा, दिल खुश कर देंगे आप, शरीर भी फिट रहेगा और बहुत ही बढ़िया रहेगा। मालव्य योग का निर्माण हो रहा है, यानी आपके निर्णय, आपके फैसले बहुत अच्छे होंगे। जो ठान लेंगे वो करके रहेंगे, फिर उससे पीछे नहीं हटेंगे, काम करते चले जाएंगे। आपने जो सोचा है वो बहुत अच्छा होगा, दूरदर्शी आपकी सोच होगी। शुक्र आपको बहुत मदद कर रहे हैं, आपकी राशि के स्वामी होकर आपके जीवन में समझ लीजिए खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। शुक्र और बुध का ये मिलन आपके जीवन में प्रसन्नता और सफलता और आपको अच्छा व्यापारी बना देगा और आपको अच्छा धनवान भी बना देगा। आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई भी बहुत शानदार हो जाएगी, अच्छे स्कूल कॉलेज में एडमिशन भी मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर आपके लिए श्री लक्ष्मी नारायण योग का बनना बहुत ही शुभदायक रहेगा जुलाई तक, यानी जून तो अच्छा हुआ ही हुआ, जुलाई भी बेहतरीन हो गया। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। आप का ये जो वक्त है ये बहुत बढ़िया है। देखिए, शुक्र को बेहतर करने के लिए आपको क्या करना है? शुक्र को बेहतर करने के लिए अपने मन की सफाई करनी है, अपने तन की सफाई करनी है, अपने आसपास के वातावरण की सफाई करनी है। शुक्र वहीं पे बली होते हैं जहाँ पर साफ सफाई होती है। और माँ लक्ष्मी की, की, की आराधना करिए, माँ लक्ष्मी के मंत्रों से भगवान विष्णु की आराधना करिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र से, तो यानी लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु के मंत्रों का उच्चारण करिए, या लक्ष्मी नारायण मंदिर जाकर भगवान को प्रणाम करिए, आशीर्वाद लीजिए, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। आपको पता है कि पैसा टिकता क्यों नहीं है? पैसा इसलिए नहीं टिकता है क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, विष्णु जी को तो अक्सर भूल ही जाते हैं। तो हमें अगर पैसा चाहिए तो भगवान विष्णु की भी पूजा करनी चाहिए, क्योंकि जब तक भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी नहीं आएंगी तब तक वो आपके घर में टिकेंगी नहीं। और कोई भी स्त्री जब अपने पति को कहीं अकेला छोड़कर आती है तो बहुत ज़्यादा देर तक वहाँ पे नहीं टिकती है, उसे वापस भी जाना होता है। इसीलिए आप लोगों को शिकायत होती है कि पैसा आता तो बहुत है लेकिन टिकता नहीं है। इसी प्रकार पैसा आया और चला गया। अगर पैसे को टिकाना है तो भगवान विष्णु को भी अपने घर में स्थान दीजिए, दिल में स्थान दीजिए। जब दोनों एक साथ आपके घर में, आपकी तिजोरी में विराजमान होंगे तो आपकी धन दौलत दिन दुगनी रात चौगुनी बढ़ती चली जाएगी। तो ये छोटे छोटे से उपाय करके भी आप जीवन में खुशियां प्राप्त कर सकते हैं। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए और कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो दिए गए नंबरों पे संपर्क करिए। नमस्कार।